Hey what's up guys, welcome back once again दोस्तों आज़ी कहानी जो explain करने जा रहे हैं वो एक बहुत ही बेहतरीन survival slasher story होने वाली है जिसके शुरुआत में हम एक वीरान से जंगल को देखते हैं जिसके बीचों बीच एक अकेली लड़की किसी से डर कर भाग रही है जो असल में एक mask man है पर वो दिखने में बहुत ही अजीब और डरामना है इतने में वो लड़की एक पील से टकरा कर गिर जाती है जिससे कि उसके पैर में एक गहरी चोट लगती है और वो अब दोल नहीं सकेगी इसी का फायदा उठा कर वो mask man उसकी ओर आना शुरू कर देता है कि तभी पीछे से एक इनसान आता है और उसको मारना शुरू कर देता है इतने में हम देखती है कि वो लड़की भी भी होश हो गई है इससे पहले वो अंजान आदमी जिसने खुद भी मास लगाया हुआ था वो उस खुंखार से इनसान को मार देता है और फिर उस ललकी को उठा कर कहीं ले जाने लगता है अब वो कहां जाता है और उसका क्या करता है ये सब तो हमें नहीं मताया गया लेगन हाँ जब इस कहानी का इंट्रो इस तरह से है तो सोचिए कहानी कितनी भयानक होगी कायला और माधी दोनों ही बहुत ही अच्छी दोस्त हैं जिनें हम साथ में वॉल पर कुछ स्प्रे करती वे देखती है पर उन दोनों के पीच में बीते कुछ दिनों से कुछ ठीक नहीं चल रहा है जिसके वज़े से आज भी उनके बीच बहस चलते हैं दोनों अपने अपने रास्ते चल देती हैं। लेकिन कुछी देर के बाद जब काईला को अपनी दोस्त की चीखनी की आवाज सुनाई देती है। वो फोरण ही पीछे की और भागती है। लेकिन वहाँ तो कोई नहीं था। वो काईला को पीछे से इंजेक कर देता है और फिर उसे कहीं अपने साथ ले जाने लगता है। सीन शिफ्ट होता है पहुचता है अमेरिका के एक सूखे जंगल के बीच जिसको हमने कहानी के शुरुआत में देखा था। वहाँ पर एक ब्लैक बॉक्स रखा हुआ है जिसके उपर हम ब्यूटी सिक्स लिखा हुआ देखते हैं। तब ही हमें उसके अंदर बंद काईला को दिखाया जाता है जिसकी आँख एक साइरन बजने से खुलती है। वह खुद को ऐसी जगां पाकर बहुत ज़ादा डर गई थी। इसलिए फौरन ही उस बॉक्स से बाहर आती है और भागना शुरू कर देती है। लेगन इतने में वह देखती है कि उसकी आँखों से खून निकला है जो कि डोस ना मिलने की वज़े से हुआ था। क्या कायला को कोई बिमारी है या फिर उसके साथ कुछ किया गया है ये दो हमें कुछ देर में बता चल जाएगा। फिलहाल वो मैडी मैडी चिलाती है क्योंकि इसे किसी भी हाल में अपनी दोस को डूड़ना है। लेगन इससे पहले कि उसे एक पेड की नीचे किसी लड़की की सड़ी हुई लाश दिखाई दीती है। जिसे देखकर वो और ज़्यादा डर जाती है और इतने में दो लड़कियां पकड़ लेती हैं और चुप रहने को कहती है। वो लड़कियां अपना नाम आलिस और शीना बताती हैं और पूछती है कि क्या तुम भी बॉक्स में बन थी तो काय लगाती है कि हाँ लेगन ये जगा कौन सी और मैं यहां तक पहुची कैसे। लेगन यही सवाल का जवाब तो वो दोनों भी ढून रही हैं लेगन उन्हें कुछ नहीं पता। इतने में शीना पूछती है कि क्या उसके पास उसका फोन है। यह सुनकर वो भागना शुरू कर देती है और उसी बॉक्स के पास पहुचती है जहां वो बन थी। असल में उसे लग रहा है कि शायद उसका फोन भी वही होगा लेगन ऐसा कुछ नहीं होता। वो पूरा बॉक्स खाली था इसलिए वो मायूस हो जाती है। उधर हम उस माक्समैन को देखते हैं जो हातों में एक्स लिए किसी को बहुत ही बेसबरी से ढून रहा है। वो कौ जिसे बाड़ बिखोष हो जाती है। जब उसकी आंक कुलती है तो उसके सामने आलिस खड़ी थी, जिसे वो अपनी वीमारी के बारे में बताती है कि उसे ये बचपन से है। इसके बाद आलिस उसे बताती है कि शीना ने हमें उसके बताय हूए रास्टे पर चलने को इसलिए वो दोनों उसी रास्ते को फॉलो करते हुए आगे बढ़ते हैं ताकि वो इस जगां से बहां निकल सके इतने में बीच में उन्हें एक और बॉक्स दिखाई देता है सेम उसी तरह का जिसमें काईला को रखा गया था उसे देखकर वो दोनों सोच में पर जाती हैं कि आकिर इसमें किसको यहां पर लाया होगा उसके उपर कुछ भी लिखा हुआ नोटिस करता है जो था बीस्ट सिक्स इसके आगे वो कुछ और सोच पाते कि उन्हें वही मास्मैन अपनी हाथ में एक्स लियावे देख जाता है यानि कि वो इन्ही की तलाश में इधर से उधर भटक रहा है इसलिए दोनों ही इस बॉक्स के पीछे छुप जाते हैं उसके जाने का इंतिजार करने लगते हैं लेकिन दोस्तों उसने ये बॉक्स देख लिया था इसलिए वो इनके करीब आने लगते हैं पर काइला एक लड़की का टुकला दूसरी दिशा की और फेकती है उसे गुम्रा कर देती है जिसे वो सोच जाने लगता है पर अब काइला से खुद को संभाला नहीं जा रहा बिना दवाईयों के जादा देर वो ऐसे सर्वाइव नहीं कर सकेगी इसलिए वो एक बार फिर से भी होच हो जाती है जिससे कि आलिस अकेली पर जाती है अब यहां पर वो एक बहुत बड़ी गलती कर देती है उसे लगता है कि वो उसे मार देगा इसलिए वो भागना शुरू करती है जिसे वो मास मैन उसे फाइनली देख लेता है उसका पीशा करना शुरू कर देता है आलिस अपनी पूरी जान से भाग रही थी तब ही वो पीछे से अपना एक्स भेगता है पर उसका निशाना चूक जाता है पर यहां आलिस भागने के बज़ा है उस एक्स को निकालने लगती है इतने में वो उसके करीब आ जाता है और उसे पकड़ लेता है वो बहुत कोशिश करती है कि वो उसी एक्स से उसके फेस के दो टुकड़े कर दे लेकिन वो उसी एक से उसके फेस के दो टुकले कर देता है जिसे मौके पर ही उसकी मौद हो जाती है कुछ समय के बाद जब काईला को होश आता है तो वोट कर आलिस को ढूनती है पर उसे वो तो नहीं दिखती हाँ उसकी सरकटी हुई लाश जरूर मिल जाती है जिसको देखकर काईला को समझा गया था कि अगर यहाँ पर उसको जिन्दा रहना है तो हर एक कदम फूक फूक कर रखना होगा क्योंकि एक गल्ती उसको बहुत ही बेरहम मौद दे सकती है इसलिए वो वहाँ से भागना शुरू करती है लेकिन वो जाय तो जाय का क्योंकि उसके आगे ना तो खतम होने वाला रेगिस्तान है पर वो फिर भी बस भागती रहती है बिना रुके कि तभी उसे वही साइरन की आवाज एक बार फिर से आती है जो उसने बॉक्स में सुनी थी वो फोरण वहाँ खड़े एक टांगे के पीछे चुप जाती है पर इसी बीच उसकी नजर एक और लड़की पर पड़ती है जो कि उसी की और भागती वे आ रही थी पर उसके पीछे वो बंदा भी था जो सभी को मार रहा है जी हाँ वही मास्क में जो अपनी एक्स भेकता है जो जाकर सीधा उस बेचारी लड़की की पीट पर लगती है और वहीं गिर जाती है दिन वह मास्क में उसके करीब आकर उसे पूरा खतम करने की कोशिश करता है कि एतने में काईला अपनी जगां से उट खड़ी होती है और उसे छोड देने को बोलती है उसे देखकर वो मास्क में वेव करता है पर इतने में उसके पीछे से एक दूसरा मास्क में आता है जिसके कारान दोनों में लडाई होना शुरू हो जाती है अब हमें ये तो समझा रहा है कि यहाँ पर एक मास्क में नहीं है मतलब कई सारे किलर है अब वो इसी का फायदा उठा कर वो लड़की उस लड़की को लेकर वहां से भाग जाती है और पहुशती है जंगल में जहाँ पर कम से कम पेल वगारा तो है जहां वो छुप सकते हैं कुछ देर के बाद उसे एक खूकला पेड नजर आता है जिसके अंदर वो उस लड़की को छुपा देती है और उपर से कुछ घास रखती है और कहती है कि तुम्हें यहीं पर रहना होगा जिब तक मैं मदद लेकर ना आ जाओ पर उसे यह नहीं पता कि यहां पर कोई जादा देर नहीं रह सक क्योंकि कोई तो है जिसको हर किसी की खबर है कि वो कहां पर है और क्या कर रहा है उदर वो मास्मैन ने दूसे वाले को मार दिया था और खुद अब वो उस लड़की की तलाश में जंगल तक पहुच गया उसे कून की खुचबू भी आने लगी है इसलिए वो उसी की और बढ़ रहा है पर वहां काईला अभी भी जंगल में भागी जा रही है इसी उमीद में कि शायद उसे कोई मदद मिल सके लेकिन ऐसा हो नहीं पाता कि उसके साथ वो ऐसा क्यों कर रहा है लेकिन वो कहां किसी की सुनने वाला था उसने तो उसे पेड़ से बांध कर उसके दोनों हाथ ही उखार दिये थे जिससे मौके पर ही उसकी मौत हो जाती है उदर काईला के पास भी सेम ऐसे ही मास्मैन पहुचता है उसे मानने ही वाला होता है कि तब ही वो पीशे मुल जाती है और उसे डड़ने के बजाए उसका डटकर सामना करती है जिससे आकर में वो मननने ही वाला होता है कि एतने में उसका मास्क खुद बखुद फढ़ जाता है जिससे कि उसकी मौत हो जाती है पर क्या ये किसी तरह का गेम है जिसमें सिर्फ लड़किया है शायद कुछ लोग है जो उनकी विल पावर को चेक कर रहे हैं इन खुंकार दरीन्दों के सामने आपको क्या लगता है और आकिर में ये मास्मैन अपने आप कैसे मर गया कैर अब लड़ने के बाद काला रुकती नहीं है वहां से आगे की ओ निकल जाती जहां पर उसे कुछ कैबिंस दिखाई देते हैं जिनने देखकर लग रहा था कि इसमें बरसों से कोई आये नहीं है उसके अंदर जाती है लेकिन कुछी देर बाद उसे पीशे से हलचल तो देखती है कि वहां भी उसी तरह एक लड़की मौजूद जिसको उसने गायल कर दिया है जिस बाद से उसे बहुत ही पश्तावा होता है इतने में हम वहां पर शीना को देखते हैं वही शीना जिसके शुरुआत में हमने देखा था जिसके साथ रोज नाम की लड़की भ जाती है अब डोस नाम मिलने के वज़े से लेकिन ऐसा हर बार ही नहीं हो सकता क्योंकि इसके काफी साइड एफेक्ट भी है जो उसे आगे जाकर जहलने पड़ेंगे इसी बीच जब वह भी होश थी तो उसने मैडी का सपना देखा जो जिन्दा कहीं मदद की भीख माग रह और उसने अपने पास रोस को बैठा हुआ देखा जो बहुत डरी हुई है इसी लिए वो उसके पास जाकर अपने सपनी के बारे में बताती है और समझाती है जहां तक मुझे लगता है मैं कहीं से मॉनिटर किया जा रहा है इसी लिए तुम्हें हिम्मत रखनी होगी क्योंक से उसे ख्याल आता है कि उस लड़की जो मरी हुई थी वो उसकी आँख निकालती है जिसके अंदर उसे वायरस मिलती है मतलब उसके अंदर क्यामरा लगा हुआ था अब आप समझ गया होंगे कि उसका सवाल का जवाब उसे मिल गया था सच में यहां पर एक गेम चल रहा है तब ही वो रोज की आँखों में बहुत ही आजीब तरह से देखने लगती है और कहती है कि हमें मॉनिटर किया जा रहा है खुद की ही आँखों से लेकिन उसकी बाते सुनकर वो उसे पागल समझ रही थी अब कुछ जिर बाद वहाँ पर शीना भी आ जाती है जिसको देखक रोज थोड़ा अच्छा महसूस करती है वो उस ललकी की आँख को वहाँ पड़ी वे देखकर काला की ओर देखती है तब वो से बताती है कि ये एक गेम चल रहा है आपर एक लाइव बूचर गेम जिसमें कुछ लोगों को छोड़ दिया जाता है हमें मानने के लिए और हम क ज़ादा डर जाती है कि वो उसे ढूंड लेता है और ले जाने लगता है पर इतने में वो दोनों लड़कियां बाहर आजाती है और उसे डटकर सामना करती है जिससे वो गेट के बाहर आ जाता है तब ही उसका मास फढ़े आता है यानि कि एक और लेवल इन्होंने पार कर यह सब देखकर काईला को समझा गया था कि असल में इस गेम के कुछ रूल है जैसे कि हम जादा देर छुप नहीं सकते कहीं भाग नहीं सकते हम लड़कियों को एक कोड दिया गया है और एक प्रोटेक्टर भी जो उन्हीं मासमैन की तरह दिखता है जब तक वो उसके साथ रह आये था लेकिन मारा गया और फिर वो भी बात में मारी गई उन दोनों को बताती है कि इस गेम में जो लड़की सबसे आकिर में बचेगी वही इस गेम को जीतेगी जिस उनकर शीना उन दोनों की और बहुत ही आजीब नजरों से देखती है जैसे कि वो समझ गई है कि अब उसे क्या करना है और ये बात काईला भी नोटिस कर लेती है इसलिए वो रोस को लेकर दूसरे घर में जाती है और उसे प्रॉमिस करती है कि वो उसे किसी भी हाल में कुछ भी नहीं होने देगी अगर वो शीना के साथ रहती तो वो उसे मार देती है क्योंकि उसके लिए हम दोनों को मानना ज़्यादा असान है ऐसे कंपियर उस मास्कमैन के अब ये बात रोस भी समझ जाती है इसलिए वो उसका साथ देती है दिन दोनों एक प्लान बनाते हैं जिसके लिए उसी घर का पीछा एक गढठा खोदना है जिसमें से पहले तो काईला निकलती है लेकिन जब रोस की बारी आती है तो वो एक वायर में फच जाती है वो बहुत कोशिश करती है किसी भी हाल में उसे बाहर खीचने की लेकिन ऐसा हो नहीं रहा था कि तभी वहाँ पर वो मास्कमैन उसकी आवास सुनकर आ जाता है घर के अंदर जाकर उसे अंदर से बाहर खीचना श अब काईला देखती है कि शीना कुल हाली लेकर कहीं जा रही है इसलिए वो भी उसका पीछा करती है और उसे रोक कर समझाती है कि तुम ऐसे सब को मार कर इस गेम को जीत नहीं सकती तो तुम्हें किसी न किसी की जरुत तो पड़ेगी लेकिन शीना को गेम की रूल अच्छे से पता है इसलिए वो कोई भी बेकूफी नहीं करेगी पर इसके लिए उसके पास समय भी तो होना चाहिए क्योंकि अगले इसीन में हम उसके पीछे काईला के प्रोटेक्टर को देखती है जिसने शीना के सिर के दो टुकले कर दिये थे जगर रोज को शीना का प्रोटेक्टर घसीडता हुआ ले जाने लगता और इसे मानने की कोशिश करता है लेकिन शीना के मरते हुए उसके प्रोटेक्टर का भी सर भट जाता है जिसे रोज फ्री हो जाती मतलब दोस्तों प्रोटेक्टर तभी तक जिन्दा रहेगा, जब तक उसका साथ ही जिन्दा रहेगा, अगर उसका साथ ही मर गया तो प्रोटेक्टर अपने आप ही मर जाएगा, इधर काईला के पास उसका प्रोटेक्टर आ गया था, वो चाहती तो रोज को मार कर इस गेम को जीच जाती, क्योंकि उसके पास बहुत अच्छा चांस है, पर वो ऐसा नहीं करती है, और उल्टा अपने ही प्रोटेक्टर को मार देती है, जिससे कि यह बस बचती है, वो और रोज, जो जा कर उसे गले लगती है, अब आगे का गेम क्या है, पर अब आगे क्या गेम अभी कंटिन्यू होगा, जी हाँ, अभी भी खेल चल रहा है, जब तक कोई एक नहीं बचेगा, तब तक यह चलता रहेगा, दोनों फिर से आगे बढ़ना शुरू करते हैं, पर इस बीच आता है, इस कहानी का असली ट्वेस्ट, जी हाँ, कुछ देर जाने के बाद काला को एक ज इसन की लड़की है, उसने सभी को मार दिया, तकि वो मैडी की जान बचा सके, तब ही महाँ पर मैडी का प्रोटेक्टर आता है, जिसके सामने काला खड़ी हो जाती है, लेकिन इतने में वो फिर से भी होश हो जाती है, पर रोस को पता था कि अगर वो मैडी को मार दे, तो इसलिए उसने ऐसा किया, पुछ गंडों के बाद जब कायला की आँख खुलती है, तो उसने मैडी को मरा हुआ देखकर रोस की उपर बहुत चिल लाई, और कहा कि उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था, तो वो कहती है कि उसने अब उसकी जान मचाने के लिए ऐसा किया, पर कायला को उसकी ये हरकत पसंद नहीं आती है, इसलिए वो फैसला करती है कि ये वो अब अकेले का सफर तै करेगी, कायला उसी रेकिस्तान में आगे बढ़ती है, पर अब उसने अपनी एक आख निकाल लिया, ताकि कोई भी उसे देख ना सके, उसने एक सारिन भी तोड़ दिया है ताकि देखने वालों को लगे कि अब वो मर चुकी है, इसलिए उन सभी ने रोज को विनर घोशित कर दिया और उसकी जान बजगी, लेकिन असली विनर तो कायला ही है क्योंकि उसकी चलाकी और बहादुरी ने सब का दिल जीत लिया, पर रुकिये, कहानी अभी खतम नहीं ह पर जो अपने वी आर पर इस गेम को एंजोई कर रहा था, लेकिन एरर आने के वज़े से वो परिशान होकर उसे फेक देता है और एक इंसान को कॉल लगाता है, नेतने में उसके पीछे हम कायला को काला चश्मा पहना हुआ देखती है, जो उसे करेंट देकर कुरसी पर बा ही करता है, ये सुनते ही कायला उसका गला काट देती है और कहानी इसी दिरिश के साथ खतम हो जाती है, इसके बाद क्या हुआ, क्या वो उन लोगों तक पहुच पाई, क्या भी भी ये गेम चल रहा है, ये सब हमें नेक्स पार्ट में देखने को मिलेगा, तो उसके लिए क जुँई में रहा है, इसके रहा है तक बादा लेक्शRI क omin, ये सबस्वच पार्ट में पार्ट में देखने को मिलेगा, ये समया बाहा है, पार्ट में देखने को ये लिए.